अओ छाटीके बंदूखा हाथ मेरा फड लहीं वे कोके जही नार जित्थे चाहे जड लहीं कि तेरे कोडो लेणी मुंदरी आओ तैन्नू मैं फडोना जटा छला केतले आली गाली दसी नी किते तिक्ते रें कलीनू जेतु कला हां तिले आली गाली दसी नी ओ खोला नी पियार चल्ले था था ते बैर नी पाल दी वुरेंगी जाट याउना तेरे शैर नी हाउ तेड़े बेले दस मुला कातो होनी जटी है सोटे होना देन साथे रातो होनी जटी है के तुखती आया के गपरू जे तुँ आखे ना परिंदे कुडे तार दी तु फिर तिया यारी लोनू मौ तो फेर भी पटांते हाथ मार दी के जक लेना जट गरिगे जेंट गानी हैंगी थोड़ी तेरे यार दी तु फिर तिया यारी लोनू बेज थोड़ा जया गरूर जटा वादि करी जाना हैं गालवी न सुनाइवे तु आधि करी जाना हैं देज थोड़ा जया गरूर जटा वादि करी जाना हैं तुस रुसे कंगरिवे व। येत कंगर वाल डंग एंग मुझे। जित धक्रेंक लिणु जेटू कलते ह AGD लbokकर आ थालल जान निक्राणू लगन निक्रा व। तेले कुडे नारानू भणाऊं देनी हल तोट जाने जेदी जाके कच्चे लगे होनगे दीद तेरी उते कुडे पच्चे लगे होनगे के गड़ी विचे यार गोरी है सीटी एक वीना खाली कुडे कार दी तु फिरतिया यारी लोनू मौत फिरती पटांते हाथ मार दी के जख लेना जट गोरी है जिंदगानी हैंगी थोड़ी तेरे यार दी तु फिरतिया यारी लोनू शाम सवेरे मानना मंगा तेरी खैर वे मुक्के ना पियार तेरे मुक्दे नी वैर वे वे शाम सवेरे मानना मंगा तेरी खैर वे मुक्के ना पियार तेरे मुक्दे नी वैर वे पोराले ले जा माना वे छड़ा दुनियानु फड़ा तिरा पल्ला वेतले याली गाल्य गसनी गीते टक्रें कलीनु जेतु कल्ला हातले याली गाल्य गसनी गीते टक्रें कलीनु जेतु कल्ला वेतले याली गाल्य दसनी अउप पोन खोन मित रातो रोज कीते जाने नी पुंडा याले कुडे मैधों चोज कीते जाने नी मान साथो लेंक जान्दे सरी ताके गोरिये चालती या पेशी के में गल बाध तोरिये के बेगु आड़ा नाल हुंता गा काणू फेरतियां एमें देलबार दी तु फेरतियां यारी लोनू मौत फेरती पटाते हाथ मार दी के जख लेना जट गरिये जिन्दगान नी हैंगी थोड़ी तेरे यार दी तु फेरतियां यारी लोनू मौत फेरती पटाते हाथ मार दी के जख लेना जट गरिये बैसी कूझ जाट पानी हुंदा दे तैंधों टैम यूत्त आनी हुंदा ओले हाथ राक लाकी उत्ते नी, अडी रैनी ये को शाकी उत्ते नी बोले हाथ रखला की उते नी, अडी रेनी एकोशा की उते नी, देखतां भी तेरी बड़े हाजरी, पामे कप रूपरार चल दे, वोवा शैर तेरे वैर चल दे, कला तेरे ना पियार चल दे अहुण तैन्नू गाल ना आई, मैं तेरी एकोशा मेरे वाल ना आई, वे नानू तु रखे कल तेहें, क्यां कदे तेरी कल ना आई, विखानी चादे नाल बांद कर दे, ताही सोच वेच नी चल दे क्यां सोच तेरी पार हो यानी, ओंडा इंच वी नवार हो यानी, पामे पुछी तूं सहली को नी, जनी खणी दाना यार हो यानी उले के रहा पिच दिल खड़िया, जित्थों जित्थों तेरा यार चल दे वोवा शैर तेरे वैर चल दे, कला तेरे ना पियार चल दे वोवा शैर तेरे वैर चल दे, कला तेरे ना पियार चल दे माना दास करदों सार लमेगा, लावा करदों वे तू चार लमेगा दे तू जदों नू से यारा बढ़ना, मेरे प्यार नू भी मार लमेगा मैनू नाम तो बुलाया करवे तो तेरे मुहों जी जी चल दे ये मैनू सचो सच दास जोब रहा, तेरा कृथे की चल दे चार सैन देन बेडा जटिये नाल लाली बेर गेडा जटिये नितु शर हम मेरे हो निखी तोहर आला हू तेरा जटिये तेरी मेरे उत्याक चल दी, मेरे हत्यों हो त्यार चल दे, वोवा शैर तेरे वैर चल दे, कला तेरे ना त्यार चल दे ग्राउंड विच्छ खड़े जजबाता नालनी, सूर्ज दी पन्दे आना बरते आमोड़् तों कुडे, बरते नी हार कदे जाता नालनी, सौरांद पीते आपे आल्ले आरन, सौरांद पीते आपे आल्ले आरन, दिलते दमाग विच्छ कालनी चल दि आउ चार पोन वैरी आनू गेम पोन या, मत्ते राना कदे कुडे जालनी चल दि तू ता कैंदी हुंदी सी, तू ता कैंदी हुंदी सी, तू ता कारे खांदे नाव सालनी चल दि खांदे कई देख देख खार मिठी है, तेरा चक्ने नू फिरत दिया यहार मिठी है, तू राले तू नी जेडा माण दास दे, रक तेगा खरे खरे नाल मिठी है, बना कुझे चल ले आजवान साटी चों, ती पैन दीता कदे गालनी चल दि चारपोन वैरिया नू गेम पोन या, मत्ते राना कदे कुझे चालनी चल दि उमरांदे साथ तू ता कई दी हुंदी दी, तू तार खांदे नालो सालनी चल दि कम इश्के दद ताहून साड गोरिये, वैरी रखता निकचा दू राड गोरिये देखे शरीफ जेड फैदा चक गे, उंगलात रख लेया चाड गोरिये इश्क पुरे दे बिच्च डेरा यार्दा, तू जे गदे इश्क दी पालनी चल दि आउ कार खोण वैरिया नू गेम पौन या, मत्राना कदे कुडे चालनी चल दि उमरांदे साथ तू ता कई दी हुंदी दी, तू तार खांदे नालो सालनी चल दि खरते जोरी जानाल साले होए ने, पत्ते यांदे बांगू भी बाचाड़े होए ने सूर्ज बलाया यास यद्धी रात नू, सेकेरत पैरे चांदे चाड़े होए ने, आसले दी किती बद नामी होणी या, आसले दी किती बद नामी होणी या, आउ केटाय मझेडे तो दनालनी चल दि उमरांदे साथ तू ता कैंदी होंदी दी, तू तार खांदे नाल साली चली अवो मेरे तेंटुली फेर्दी, आम यक नाल तेरी आउ कैसा लाजों करते आंगुडे पाल तेरी हाँ कागज परने पहले वे जंडा प्यारा दे, जा कोरे कागज लागे गुठे यारा दे पर शर्त अक बूल सोणिया, आउ साज ता मैं पाले ले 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 ओ तुही मण जाहीर मैं कठिया की पिया नहीं, मैं विचोड जोड के कप काफिया पीतिया नहीं मैं खुश हो जूगा मुंडा देख के हस दहीं, जा दावे निबले परचे दुगा का गस दहीं उमरांदा साथ मांगे दा, तो परुना साल चलूगा परुना दे पैयार जट दा, तुडे नाल नाल चलूगा परुना दे पैयार जट दा, तुडे नाल नाल चलूगा परुना गस दूपगा में हिन्दा जटा में मड़कानू गुरती दे विच मिल यानि झार दे बढ़कानू संब की नखिया हुसन वे जटा चोरा को चट्टू पैल पवाकेन जटता मोरा को चट्टा जे शरीव होजेगा, तुरे गल बैचला लेनिया परुने यान बना चटना, चट्टा यारी तो मेला लेनिया पल पुण यानू बणा छट्टिना चट्टा यारी तो बेला लेनिया पोरारे तू सुनी दा बुण्टा माना दा कार्ननू फ्यर्दाई सौधा वे जटा जाना दा तू तो पदे बर्गी न लोड़ंगा नालिया तो देखा के हटेंगा लगद वर्ष्वी सालिया तो देखी यक दीदू करा मादनी जदू करा माल चलूगा पल पुणा दे प्यार जट्टा अउफ तुडे ना नाल चलूगा लाके फड़ाता छला दूं कोई कदर ना जानी नी सरक सपांगू लगी दैनू इश्क गानी नी इश्क दबणता मलकंता खोर होनी आसी रैंती साड़े नालता गल्ला भोर होनी आसी पुलगी इक कताली पीवी कत्ती आले दा हो नमे यार्दी गड़ी चाड़ के चरदी पैरानू उंगली उप्पे तागता यलडे साड़े छले दा होंगली पाम सोणया नापतू देगी गैरानू उंगली उप्पे तागता यलडे साड़े चले दा होंगली पाम सोणया नापतू देगी गैरानू हम शर्बत वर्गा इश्क तु सारा डोल के रखता नी श्याउने वर्गा मुंडा कुड़िये रोल के रखता नी नाई तु यारी तस्खा मैं नू की सोच के नी तब तु चक्यन लाटा मंदा बोच बोच के नी जित्थे मिलती आके सब थामा जटिया मैं हों नक्षे तों हीटा तयलडे तेरे शैरानू उंगली उप्पे तागता यलडे साड़े चले दा मुदड़ी तामन सोणया नापतू देगी गैरानू उंगली उप्पे तागता यलडे साड़े चले दा मुदड़ी तामन सोणया नापतू देगी गैरानू ओ यार बदलगे तेरे जिवे जूट बदलगे नी कोराले तों शैर तेरे देरूट बदलगे नी बिपता दस दी सानू तैनू कट के हों देनी दस केता तू जान दी गेट तक छट के हों देनी अज भी जेते करदा तैनू मुणटा माना दा नई तेरे बर्गे होए अज भी मंग देखैरानू उंगली उप्पे थाग तैलडे साटे छलेता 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 उद्डडी दामन सोणिया नापतू देगी गहरानू उंगली उत्ते नागि तैलने साड्डे चल्डेता उद्डडी दामन सोणिया नापतू देगी गहरानू इको टोलिज साड्डा रावी कोसी दो जाने यसी लेंदे चावी कोसी पीलेंदी जद जाते कपी खाली लग दीसी ओ थी बुल मैं रखे जित्ते लाली लग दीसी ओ थी बुल मैं रखे जित्ते लाली लग दीसी आ लाग दीसी मेनू चंदरी हाईवाई वाँ जवाकाँ दे मेरे रखे ही रखे आय ओने ना जवाकाँ दे मेरे रखे ही रखे आय ओने ना जवाकाँ दे ना जवाकाँ दे तुद चिट्टी ओय सूटां दे रंग गूड़े देख दीसी सुपने बिट भी ना मेरे दे चूड़े देख दीसी सोना बुण के खाब खावरे खातों देड़ गीसी पसनी चलया इश्क मेरे ताबुह पेड़ गीसी भाब इश्क दे चंदरी ने वह मारे अंतिर ने सरील जाके छड़ी है मेरी हीर पतंदर ने सरील जाके छड़ी है मेरी हीर पतंदर ने अउ कदे कदाई याद तेरी जोंदे नू खाजे नी अज भी देखा फोन तेरी मिसकाल ही आजे नी अउ जेडे सन में मिलते सीटा याज भी पकियाने तेरी या मेरी या टिकता नी मैं साब के रखियाने अउ चन दिजान नी मर की तोड की तारे अंपर दे इश्क मेरे ते पारू पैगे दिन दसंपर दे अउ को राले दे रहानू जद जेते कर दी हूँ पैर जाई बिच भी माना यक्खा पर दी हूँ अउ पहले इश्क ते पहली उमर ती पहली यारी सी पैली लाइन मैं कमली ते चे तक ते मारी जी अप्पी पडली मैंनू मैं मुहोता के दानी तू ही बदल गई शैर मानता ओठी रह दानी तू ही बदल गई शैर मानता ओठी रह दानी तू ही बदल गई शैर मानता ओठी रह दानी तू ही बदल गई शैर मानता ओठी रह दानी आओ पल आनी सीने बिचे रहुले बानने रखेने ने कमे तेरे पुत्तने परहुले बानने रखेने जेडे लाउंद आसकी ममागा हजे केरा लाउंदे उत्ते धले लाइन लादू पापू बेडाय हओंदे आओ लाला के डपे तेरे करे हुणगे मंगी काउली जी नासानू खांडे नी दिती आओ कैके पुत्त पापू मेनू तून आप नाई श्रीकादिया जीबानू जे खांडे नादिती आउ खैके पुत पापु मैंनु तूना बनाई शरीकादिया जिवा नुझे खांटे ना दिती आउ पोड़ देनी पहला या पटाके काले करते युँगलाते रखेने जो लाके काले करते आउ जोटी हाथ लाउनला तू नेड़े होके भैणगे साब लाके देखिया मैं मेने मेंगे पैणगे आउ कारते जोट चराव तीरा बदलू कली कली गल जे मैं चांट नी दिती आउ कैके पुत पापु मेनु तून आप नाई शरीकादिया जीवानु जे खांट नाव जती आउ कैके पुत पापु मेनु तून आप नाई शरीकादिया जीवानु जे आख देसी जेडे साला याई थी तके खांगा की साड़े आजवाका तुवे मुरे लांगे जाऊगा आई आगी बारी पापु मेन ताली रुत दी मुँ आट देख देया फोटो तेरे पोत दी आउ मुफ्त च सिफ्तास नाउन गेताई नू नोटा याली मैं कोई पांड नी देती आउ कैके बुत पापु मेन तून आप नाई शरीकादिया जिवा नूजे खांड नाद देती आउ कैके बुत पापु मेन तून आप नाई शरीकादिया जिवा नूजे खांड नाद देती तेरे रहाया लाटो आपापु कला कला पारतू लेखाई याली लीवी सिसी टांग वांगू कार दू नोटा देनी पापु खार केता घुंदे पाण दे केडे रहेगे जेडे कोहली लेखाण दे तूनि याते हो न दा की फैदा भापु ऑँ तूनि याते होन दा की फैदा भापु अ secret जे तेरे नुझे मैं ठंट ना दिखती कैके पुत्न पापु मैंनु तूना बनाई शरीकादिया धिवा नुझे घंट ना दिखती कैके पुत्न पापु मैंनु तूना बनाई शरीकादिया धिवा नुझे घंट ना दिखती तात के मेरे करन लीष्टिर्री, नान के DCD पटीवे, अउगल ता तेरी पूर्ली चन्नी, खने दे विचली पटीवे, जेडे मुकाबुले खेटने आया, फेलने तेरी आटी मावे, फेलने तेरी आटी मावे, खेडियां लोण नुफिर दा जटीदे, फेले जटास में मावे, असब आसब कासा देख के तुर्थू, तुरियां खेवन करी मावे, शेडियां लोणनु फिर दा जटीदे, साथी बीचाई सुन रिकाने, ना तल्ली पाती साच्च कुडे, लिट्र कर्या लोन हाजिरी, कैन सलाहा चाच्च कुडे, गोलता यलडे रुड़ जानता आए, चोर सलाहा कते रुड़ता नी पैठे गीतू नाल सीट ते, खाल लीता जट मुड़ता नी, निर्या तुरिया फिर्ण करीमा, जनी खरीना जट जुड़ता नी, पैठे गीतू नाल सीट ते कार नाइंटी एट दे वरगी नखरो, कर माले नू लब दिये, पीक दे रखा जाड के नखरे, किठे चटी ताप दिये दुगणियें अप रोज डेट दी, ओ जिथों तक तेरी सीमावे, छेडिया लोनू फिर ते जटी ते, बेले जटा सकीमावे आसा पासा देख के तुर्थू, तुर्या फेर नकरी मावे, चेडिया लोनू विर तै जटी ते पीक दे जेडे रखे, नाखिरे लै जूदा जटलत के नी, मान मान तूँ पड़या करेंगी, कच्ची नी जची उठके नी नोट कांदी दे पैर नी पट्टते, जे नाम यार ता तुर्था नी पैठे गी तू नाल सीटते, खाल्ली ता जट मुड़ता नी निर्या तुरिया फिर्ण किरीमा, जणी खणी न जट जुडता नी पैठे गी तू नाल सीटते ओडलाइन आदे विच्च रहिंदे कपुरू, जाकाले नूँ जट्टी दा कोराले तो आमोहारी, जटा हुसन नी पट्टी दा माडे जेरे नू निर्ने कालिजे, किथे पाच्च दिया फीमावे जेडिया लाउन फिर्द जट्टी ते, ओफेले जटा सिकीमावे जेडिया लोनू फिर्द जट्टी ते पकाट काना इश्कु पुरे दा रैंद यारादे यार कुडे किनने अलडे बैठे मोहाली, किनने बैठे वार कुडे यारादा कुडे देख कापुडा नारादा दिल जुड़ता नी पैठे गी तू नाल सिट्ट ते, खाल्ली ता जट मुड़ता नी निर्या तुरिया फिर्द किरीमाव जणी खनीन जट जुड़ता नी पैठे गी तू नाल सिट्ट ते जदों हो या बीजी तेरे नाल दिया छोरिया बिंदे बिंदे तू भी चेक करेंगी से टोरिया मित्ते रानु खुड़े नी तुमेस करेंगी ठोन या भोटो नू भी किस करेंगी तेल खिचुशी ने विच्चों तोर जात दी मिठे मिठे यल्डे नी खावे याउनगे सूपने चनित ही जनावे याउनगे काड़ गीनी जदों तेहनू लोर जात दी मिठे मिठे यल्डे नी खावे याउनगे सूपने चनित ही जनावे याउनगे चाड़ गीनी जदों तेहनू लोर जात दी मैं फिलाच बेठे नुखे याल्य मेरे याउनगे सूणना नी तैन्नू तेर यार ताब लोणगे मैं फिलाच बेठे नुखे याल्य मेरे याउनगे सूणना नी तैन्नू तेर यार ताब लोणगे मुचाले चक्रानू तेजी करेंगा टैक तोमी जट्टा पर हेजी करेंगा राखी ते बठादू तैनू छली माक दी वारी वारी मैंनू वे तुफोन लाएंगा देखने दा मारा पीजी ठल्ले आएंगा अखा करूगी वे जट्टा तोड याख दी वारी वारी मैंनू वे तुफोन लाएंगा देखने दा मारा पीजी ठल्ले आएंगा अखा करूगी वे जट्टा तोड याख दी विश्केदा जधों दिल लागे गया तीर नी आमल ही ते पांगू तेरा टुटू घासरीर नी वाई जेडे दिला राख लारे दिखने अखा मूरे कुडे पंभूतारे दिखने दोवे हाथा नाल खिची जोर जात दी मिठे मिठे यलडे नी खावे आउन गे सूपने च नित ही जनावे आउन गे चार धीनी जटों कहिँ लोर जात दी मिठे मिठे यलडे नी खावे आउन गे सूपने च नित ही जनावे आउन गे चार धीनी जटों कहिँ लोर जात दी आय आय शिक पुरे तू जटा छट्ध के जमीनन अनु फीलिंगा तू लमे देग फिल्मा दे सीना लाई शिक पुरे तु जटा छड़ी के जमीनानू फीलिंगा तु लोहें देग फिल्मा दे सीनानू तुरी आगी मैं ता शाही ठाठ वर की अकार जा मचा दूंगी देले ले ले नसके दिसे बती आवा तारू हस हसके मौन करतारी का खिले ले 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 रब की कसम हम तो हरा सिवा दूसरा के ना चाहनी हो तु हमारा के चाहे लू पिसोर जी के वड़ी खुस रहनी हो रब की कसम हम तो हरा सिवा दूसरा के ना चाहनी हो तु हमारा के चाहे लू पिसोर जी के वड़ी खुस रहनी हो चाहनी हो अब सोचने बाली बात ये थी कि ये आदमी कौन था दोस्तों ये डेविड था जो फिल्म की स्टार्टिंग में दिखा था ये यहाँ पर एलिजबैत के साथ आया था डेविड इन सभी को एलियन के बारे में सब कुछ बता देता है डेविड ने यहाँ पर कई चीजों पर एक्सपरिमेंट भी किये होते हैं वो बहुत ही स्वार्थी हो चुका था हमें यहाँ पर पता चलता है कि वो जब यहाँ पर आया था तो यहाँ पर कई सारे लोग रहते थे लेकिन डेविड ने उन सभी को मार दिया था यानि की मौत की निन सुला दिया था क्योंकि डैबिड ने उन सभी पर एक्सपेरिमेंट किये थे वो ये बात हैं दूसरे रोबोट को बता रहा हूँ दोस्तों ये डैबिड था जो फिल्म की स्टार्टिंग में दिखा था ये यहाँ पर एलिजाबेत के साथ आया था डैबिड इन सभी को एलिएन के बारे में सब कुछ बता देता है डैबिड ने यहाँ पर कई चीजों पर एक्सपेरिमेंट बी किये होते हैं वो बहुत ही सुआरती हो चुका था हमें यहाँ पर पदा चलता है कि वो जब यहाँ पर आया था तो यहाँ पर कई सारे लोग रहते थे लेकिन डैबर ने उन सभी को मार दिया था यानि कि मौत की निन्सुला दिया था क्योंकि डैबर ने उन सभी पर एक्सपेरिमेंट किये थे यह बात हैं दूसरे रोबोट को बता रहा होता है वो कहता है कि तुम यह बात हैं किसी और को नहीं बताओगे क्योंकि तुम भी मेरी तरह ने हमला कर दिया होता है और देखते ही देखते वो सब ही उसे अपना भोजर बना लेते हैं और मेलिनी और साथ ही भी वहाँ पहुंसते हैं लेकिन वो भी उन हाइवरीड बच्चों के प्लान का एक हिस्सा होता है वो बच्चे अब उन्हें भी घेर लेते हैं इसके बाद मेलिनी और उनके बीच एक fight होती है जिसके बाद वो बच्चे वहाँ से भाग जाते हैं अब यह सबी लैब पहुच जाते हैं वहाँ मौझूद कैलरीन अब लैब में एक gas फैला देती है जिसकी वैसे कैलरीन को छोड़ सबी बेहोस हो जाते हैं इसके बाद डॉक्टर मेलिनी को घसीट कर operation के लिए ले जाती है अब यह सच सामने आता है कि डॉक्टर कैलरीन को एक blood infection लेकिन इन में से कोई भी उसकी बातों पर विश्वास नहीं करता अब सिवाज एलेक्स को उसकी camping वाली जगा पर ले चलने को कहता है इसके बाद एलेक्स इनके साथ आगे वढ़ने लगती है रास्ते में इनको एक पल्टी हुई बस मिलती है नेट जब उस बस को चेक करता है तो उसमें एक gun और एक चावी मिलती है मिली हुई गन को नेट अपने पास छुपा लेता है जिसे वो वोल्टर को दे देता है गारी को खोलने पर इनको उसमें धेर सारा पैसा मिलता है सिवास सबको दो-दो भाग लेकर आगे चलने को कहता है लेकिन वोल्टर जखमी था इसलिये वो बैक धोने से इंकार कर देता है सिवास के फोर्स करने पर वोल्टर उसके नेट की दी हुई गन के साथ हमला करने की कोशिश करता है लेकिन उसमें गौली नहीं होती शिवास को इससे बहुत गुस्ता आता है जितने भी पिग आते हैं वो इन्फेक्टेड होते हैं जो किसी को भी नुकसान पहुचा सकते हैं इसलिए वो उन्हें मार देती है अब ये लोग मैकेनिक की तलास में उस वरत के साथ उसके घर पहुचते हैं अब बातों इबातों में Henry का जिक्र होता है जो वो उनसे Henry के लुक के बारे में पूछती है और एक फोटो भी दिखाती है वो कहती है कि Henry उसका गजिन है यह सुनते ही दोनों काफी घबरा जाते हैं और वहां से जाने का फैसला करते हैं अब सीन क्षिफ्ट होता है और दिखा वो जब जूते निकालता है तो वो हैरान रह जाता है, वो देखता है कि उसका पैर एक भेड की तरह हो गया है, अब उन्हें कई भेड अपनी और आते हुए नजर आते हैं, ये देखते ही वो भागने लगते हैं, भागते भागते एक लैब में चले जाते हैं, जहां भेड उ अर एंगर भी वही होता है हन्रिय उस से इसके बारे में पूछता है तो वह कहता है कि मैंने इसके मूवी के बजट के बारे में कुछ कोलमाल है इसी बीच हमें एक और पास्ट का सीन दिखाया जाता है जहांपर हम देख पाते हैं कि अनामिका अपनी लाइफ अपनी मरजी से नहीं बलकि अपनी मा की मरजी से जी रही है और उसे ये पता चलता है कि उसकी पती और उसकी माने बैंक एकाउंट के सारे पैसे निकाल लिये है ये बात जानकर वो अपने प्रेमी के पास चली जाती है और उससे कहती है कि I am away due यानि कि मैं तुम्हारे साथ हूँ और फरागी कहती है कि मैं तुम्हारे साथ लंदन जाने के लिए तयार हूँ जिसके बात आनामिका अपने घर पर आती है तो हम देख पाते हैं कि उसका पत्रेमी कोई कॉन्टेक्ट नहीं हो पाता है अब डेलन यही सोच रहा था कि ये सब थ्रेडियस की गेम है क्योंकि सारे होर्समेंस ने मिलके उसको अरेस्ट कराया था और थ्रेडियस कहता है कि ये सब मैंने नहीं कराया है लेकिन मैं जानता हूँ कि ये सब कैसे हुआ है और इस टाइम पे होर्समेंस कहां पर है और मैं तुम्हें उनके पास लेकर जा सकता हूँ लेकिन ये तब ही पोसिबल होगा जब मैं जेल से बाहर आऊ उधर हम चार होर्समेंज को एक मैजिक शोप में देखते हैं और यहाँ पर ड्यानियल आई कम्यूनिटी को कॉंटेक्ट करता है क्योंकि वोल्टर की बात मानने का भी उनका एक रीजन था कि वो उस चिप को चुरा कर आई को दे देंगे और इसलिए ड्यानियल अब आई को कॉंटेक्ट करता है और अब वो बहुत जादा अलट सेक्यूरिट से लडूँगा एजन्ट टीनेजर लड़ाई शुरू कर देता है लेकिन फाइनली एनेविस उसको पकड़ लेती है जब प्रेसिडेंट को इस बात का पता चलता है तो वो परिशान हो जाता है कि यह ऐसे कैसे हो सकता है रेट टेलवन कैसे मर सकता है राइट हुक ने एक और बच्चे को ट्रेनिंग दी थी जिसका नाम है लिटिल विंगर्स वो भी मार्वलोस मैं जैसा होता है नीचे की और खीचने लगती है इसके बाद सभी भेड भी मारी जाती है अब वहां मैकी और अल आते हैं वो इस भयानक नजारे को देखकर बेहत घबरा जाते हैं वो लोग फ्रेट को ढूणने लगते हैं फिर उन्हें जमीन पर उसकी क्याब दिखाई देने लगती है वो उसको उठाते ही वहां से चार कदम की दूरी पर हट जाते है दरसल हैट के नीचे फ्रेट का कटा हुआ सिर होता है ये देखने के बाद दोनों वहां से भाग कड़े आफ करने के लिए बोलता है जिसके बाद सभी लाइफ को बुझा दिया दाता है अब उसकी बॉड़ी का चेक अप होता है तो पता चलता है कि वो बिलकुल नॉर्मल इंसान की तरह ही काम कर रहा है इसी तरह तीन दीन गुजर जाते हैं अब उसे वापस वीजिबल होने के लिए एंटिडोस को इंजेक्ट किया जाना होता है इंजेक्ट करने के बाद उसके शरीर में तेज दर्द होने लगता है इसके साथ ही वो वीजिबल भी नहीं हो पाता है उसे अब ऐसा लगता है कि वो मरने वाला है उसके हालत काफी खराब होने लगती है इससे देख उसके सहयोगी उसे एक मास्क लेप लगा देते हैं अब धीरे धीरे वो मेंटली डिस्टॉब भी होने लगा था इससे लेकर काफी परिशान भी था जिन्दा बच पाती है उस लड़की का नाम होता है सैली उस लड़की ने पुलिस को अपना बयान दर्ज कराया था जिसके बाद उसने इस बारे में किसी को भी नहीं बताया यानि कि इस बारे में उसने कभी भी डिसकस नहीं किया क्योंकि दोस्तों ये बहुती भयाबयकांड था दोस्तों उस बयान में उसने एक खोनी का जिक्र किया था खोनी ने चमडे का मास्क पैना हुआ था इसलिए वो उसका असली चेरा देख नहीं पाई थी झाल majesty का मान करlog किया उसका भूलियका जाओना बना में कि तवरी का माठे अन्य मी वोu इस पोस्तों ईत्युज़ 172 ग경 सब्स्तों कि तोस्तों ब़ेट कि लाल में भी आप Wait था खोनी एपर भभाल